हे एवरीवन, कैसे हो आप सब? आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में। तो गाइस आज हम खड़े हैं Hyundai venue S variant के सामने, जो कि एक अपने सेगमेंट में कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में बहुत ऊंचा और काफ़ी अच्छा नाम हासिल कर चुकी है। ये इसकी की है, इसमें lock and unlock and boot के लिए मिल जाता है और इसकी दूसरी की में हमें सेंटर लॉक प्रोवाइड नहीं होता Hyundai की तरफ से। तो इसके फ्रंट लुक के बारे में बात कर लेते हैं। बीच में हमें Hyundai की बैजिंग और इसकी फ्रंट ग्रिल में हमें क्रोम की फिनिशिंग के साथ इसकी फ्रंट की ग्रिल प्रोवाइड कर देती है हमें Hyundai। नीचे की तरफ हमें नंबर प्लेट की बैजिंग और नीचे तरफ बम्पर डुअल टोन में मिल जाता है हमें, ग्रे और ब्लू कलर की फिनिशिंग है। नीचे की तरफ हमें फॉग लैम्प्स प्रोवाइड नहीं करती है इस वेरिएंट में Hyundai हमें। और फ्रंट में इसके इंडिकेटर्स प्रोवाइड हो जाते हैं ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ हमें डीआरएल और इसमें हेलोजन नहीं है, एलईडी बल्ब प्रोवाइड कर देती है हमें Hyundai। तो इसके फ्रंट लुक के बारे में बात करें तो काफ़ी सेंटी और काफ़ी प्रीटी लुक है गाड़ी में। तो गाड़ी का लुक एक नंबर आता है फ्रंट से देखने में। और इसके टायर साइज़ की तरफ चलते हैं, उसके टायर साइज़ भी देख लेते हैं हम। हमें इसमें अपोलोस के टायर्स मिल जाते हैं और फाइव नट के साथ ही गाड़ी आती है और आर पंद्रह के साथ हमें इसके टायर मिल जाते हैं, जो कि मतलब इस सेगमेंट में मतलब पंद्रह इंची के टायर मतलब काफ़ी बड़े रहने हैं। हमें इसके ओ आर वी एम पे कोई इंडिकेटर्स प्रोवाइड नहीं होते हैं, बॉडी शेप कलर ही इसके ओ आर वी एम सब में प्रोवाइड हो जाते हैं। इंडिकेटर इसके साइड में दे रखे हैं, जैसे कि आप वीडियो के दौरान देख सकते हैं। तो इसके साइड प्रोफाइल के बारे में बात करूँ तो काफ़ी बढ़िया एंड काफ़ी डैशिंग रहने वाला है। और इसके डोर हैंडल्स के बारे में बात करें तो डोर हैंडल भी बॉडी कलर ही मिल जाते हैं हमें। और नीचे की तरफ भी आप देख सकते हो, मतलब साइड में गेट में दे रखा है, ये डोर गार्ड दे रखे हैं, जिससे मतलब अपने स्क्रैच स्क्रैच से बची रहे। नीचे की तरफ हमें ब्लैक कलर की पूरी फिनिशिंग के साथ मिल जाते हैं। ऊपर के बारे में बात करूँ तो इसमें रूफ रेल्स प्रोवाइड हो जाते हैं Hyundai की तरफ से हमें, जो कि मतलब इस सेगमेंट में मतलब काफ़ी बढ़िया लगता है। Hyundai venue में ज़्यादा रूफ रेल्स मुझे ज़्यादा अच्छे लगते भी हैं, रूफ रेल्स से इसी गाड़ी में ज़्यादा जान आ जाती है, तो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। और ये इसका पीछे का है वन नाइन्टी फाइव are पंद्रह के साथ मिल जाते हैं, अपोलो के टायर्स प्रोवाइड हो जाते हैं हमें। और एक बार इसके रियर लुक की भी देख लेते हैं, रियर लुक में हमें क्या-क्या प्रोवाइड हो जाता है और कैसा लुक रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं गाइस, काफ़ी बढ़िया और काफ़ी प्यारा लुक रहने वाला है वेन्यू का। और पीछे की तरफ हमें एलईडी हेड टेल लाइट मिल जाती है, पीछे की तरफ हमें एलईडी टेल लाइट्स मिल जाते हैं। और ये रिवर्स में इंडिकेटर्स और रिवर्स में बैग मिल जाता है। नीचे की तरफ हमें रिफ्लेक्टर्स प्रोवाइड हो जाते हैं, जो कि बेस से ऊपर मतलब हमें सब सब चीज़ें मिल जाते हैं। पीछे की तरफ हमें पार्किंग सेंसर्स प्रोवाइड हो जाते हैं। बीच में Hyundai की बैजिंग और वेन्यू की बैजिंग प्रोवाइड कर देती है Hyundai हमें।
और इसमें मतलब हमें मॉडल्स की बैजिंग नहीं मिलती है। मतलब आजकल सभी कंपनियों ने मॉडल्स की बैजिंग कंपलसरी हटाई दिया है। नीचे की तरफ हमें नंबर प्लेट की बैजिंग मिल जाती है और हमें बम्पर डुअल टोन में मिलता है, ब्लैक और ग्रे कलर की फिनिशिंग के साथ, जो कि काफ़ी बढ़िया रहता है। डुअल टोन में बम्पर बढ़िया रहने वाला है। यह इसके रिफ्लेक्टर्स हैं और बैक करते टाइम यहीं पर वो लाइट जलती है। और यहाँ की तरफ एक पीछे ब्रेक वाली लाइट मिल जाती है, स्पॉइलर मिल जाता है, पीछे की तरफ एक शार्प एंटीना मिल जाता है, जो कि काफ़ी इसके लुक को काफ़ी बढ़िया बना देता है। एक बार बूट स्पेस भी चेक कर लेते हैं। चलिए बूट स्पेस भी एक बार देख लेते हैं। तो इसका बूट स्पेस हमें 350 लीटर्स का प्रोवाइड हो जाता है। इसके बूट्स में हमें कोई हेलोजन लाइट प्रोवाइड नहीं होती है जो मतलब काम देती है अंधेरे में। और इधर दे रखा है बट ये पता नहीं लाइट है क्या है ये, बट जल तो नहीं रही है, वैसे जल जानी चाहिए। और एक बार इसकी स्टेपनी देख लेते हैं, स्टेपनी में हमें कितने इंचेस का टायर्स प्रोवाइड हो जाता है। तो इसकी स्टेपनी में हमें आर फोर्टीन का टायर साइज़ प्रोवाइड हो जाता है, जो कि मतलब एक इंचेस कमी दिया है इन्होंने। और इसमें एक पार्सल ट्रे प्रोवाइड हो जाती है Hyundai वालों की तरफ से, जो कि मतलब सही रहने वाला है कि पार्सल ट्रे बहुत ज़रूरी है। और चलिए और एक बार इसके साइड प्रोफाइल की तरफ भी देख लेते हैं। तो इसका साइड प्रोफाइल काफ़ी बढ़िया रहने वाला है, वीडियो के दौरान आप देख ही सकते हैं। और इसमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है हमें 45 लीटर्स की पेट्रोल। चलिए इसके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। हमें Hyundai venue में दो इंजन प्रोवाइड होते हैं, एक 1.2 लीटर का, एक होता है 1 लीटर का प्रोवाइड होता है। तो आप ये देख रहे हैं 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देख रहे हैं। अगर इसके मैक्स टॉर्क के बारे में बात करूँ तो ये 114 एम एम का टॉर्क देती है। अगर मैक्स पावर के बारे में बात करूँ तो ये 82 बी एच पी की पावर जनरेट करती है। चलिए इसके इंटीरियर में भी देख लेते हैं, हमें इंटीरियर में क्या क्या प्रोवाइड हो जाता है Hyundai की तरफ से। तो इसके डोर्स के बारे में बात कर लेते हैं पहले। तो इसके डोर्स के अगर बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो काफ़ी हैवी रहने वाला है। जैसा कि आप देख रहे हो बिल्कुल मेरे एक हाथ से मतलब खुल भी नहीं रहा है, मतलब बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी कर रखी है Hyundai ने इसके गेट की। और इसके मैं इस गेट में देख लेते हैं, हमें पूरा जेट ब्लैक फिनिशिंग के साथ मिल जाता है। और यहाँ पर एक ट्विटर्स प्रोवाइड हो जाता है, ये लॉक एंड अनलॉक प्रोवाइड हो जाता है। और चारों पावर्स विंडो प्रोवाइड हो जाते हैं हमें फ्रंट डोर में, और ओ आर we set हो जाता है। और नीचे की तरफ बात करें तो एक स्पीकर्स प्रोवाइड हो जाता है और एक 1 लीटर की बोतल स्पेस प्रोवाइड हो जाता है हमें। और पूरा पूरा जेट ब्लैक फिनिशिंग के साथ होता है। चलिए और एक बार इसके अंदर भी देख लेते हैं। यहाँ पर हमें फ्यूल टैंक के लिए मिल जाता है। और इसके सीटिंग कंफर्ट के बारे में बात करें तो सीटिंग कंफर्ट भी काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। और हमें सीट एडजस्टेबल मिल जाती है इसकी, अप एंड डाउन के लिए प्रोवाइड कर देती है हमें Hyundai। और चलिए इसके अंदर देख लेते हैं उसके अंदर हमें क्या-क्या मिल जाता है।
तो गाइस गाड़ी के अंदर बैठ चुका हूँ मैं और ये गाड़ी का स्टेयरिंग है, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो के दौरान। तो इसके में हमें Hyundai की बैजिंग प्रोवाइड हो जाती है और एयर बैग भी प्रोवाइड हो जाता है हमें ड्राइवर फ्रंट साइड। और इसमें हमें कुछ मोड्स मिल जाते हैं वॉल्यूम अप एंड डाउन के लिए, कॉल उठाने के लिए, कॉल काटने के लिए, और पूरा ब्लैक कलर की फिनिशिंग के साथ मिल जाता है हमें। और हैंडल हमें, स्टेयरिंग हमें एडजस्टेबल मिल जाता है अप एंड डाउन करने के लिए। और इसके स्पीडोमीटर की तरफ भी चलते हैं तो 220 की इन्होंने मार्किंग प्रोवाइड है Hyundai की तरफ से, और आरपीएम में 8 तक स्पीड प्रोवाइड कर रखी है। और इसका हमें फ्यूल टैंक की जो मतलब वो मिलती है हमें, इसमें हमें डिजिटल प्रोवाइड हो जाता है। और एसी के इवेंट्स हमें ब्लैक कलर और सिल्वर कलर की फिनिशिंग्स में प्रोवाइड हो जाते हैं। और इसका जो म्यूजिक सिस्टम है ये हमें नॉर्मल मिलता है, ब्लूटूथ वाला एप्पल प्ले का रोटो नहीं प्रोवाइड करती है सेगमेंट इस वेरिएंट में Hyundai हमें। और आप देख ही सकते हैं वीडियो के दौरान में नॉर्मल ब्लूटूथ वाला रहने वाला है। और इसकी डैशबोर्ड की क्वालिटी भी देख लेते हैं एक बार कैसी रहने वाली है। तो काफ़ी मैंने चेक करा है तो सही रहने वाली है, मतलब अच्छा काम कर रखा है, अच्छा मटेरियल यूज़ करा है Hyundai ने इसके डैशबोर्ड में भी। और एक बार नीचे भी देख लेते हैं क्या क्या मिल जाता है हमें। ड्राइवर के साइड में भी एयरबैग की बैजिंग मिल जाती है हमें। और नीचे की तरफ हमें कुछ कॉइन्स रखने हैं, मतलब कुछ भी सामान रख सकते हो। इस तरफ एक ग्लव बॉक्स प्रोवाइड हो जाता है, जो कि मतलब इसमें कोई लाइट प्रोवाइड नहीं होती है, ये मुझे बेकार सा लगा। और इसके एसी के इवेंट्स हमें मैनुअल मिलते हैं, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल्स नहीं है इस वेरिएंट में। और इसमें हीटर्स भी प्रोवाइड है। नीचे की तरफ एक यूएसबी पोर्ट एंड 12 वोल्ट का सॉकेट चार्जर दे रखा है। और वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलती है, मतलब बस खाली उन्होंने यहाँ पर जगह दे रखी है, कुछ भी रख सकते हो आप थोड़ा बहुत। और एक बार इसके गियर बॉक्स की तरफ देख लेते हैं तो मतलब गियर बॉक्स भी मतलब इन्होंने बिल्कुल खाली दे रखा, बिल्कुल ब्लैक कलर की फिनिशिंग में, इसमें क्रोम साइड दे देना चाहिए था इन्हें। और 5 मैनुअल गियर के साथ आती है, छठा रिवर्स और 2 कप होल्डर्स प्रोवाइड कर रखे हैं नीचे। और हैंड ब्रेक हमें मैनुअल्स मिलता है इसमें। और एक आर्म रेस्ट प्रोवाइड हो जाता है इस मॉडल में, जो कि कंपनी फिटेड है, तो मतलब काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। और इसमें आपको थोड़ी बहुत स्पेस प्रोवाइड कर रखा है, तो आप कुछ भी रख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। आर्म रेस्ट की क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। ये इसका पीछे का मिरर है जिससे आप अपना देख सकते हो, एडजस्टेबल है, मैनुअल है, मतलब ऑटोमेटिक नहीं है। इधर हमें कुछ नहीं दे रखा है। इस तरफ एक हमें कॉलिंग के लिए एक माइक प्रोवाइड कर रखा है, जिससे हम अपनी कॉलिंग के टाइम पे आवाज़ ना कटे। इस साइड एक मिरर प्रोवाइड कर रखा है।
और भी आप काफ़ी सारी चीज़ें अंदर की तरफ काफ़ी दे रखा है। और इसके ऑटोमेटिक क्लाइम इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल इसके <clears throat> नहीं है। चलिए एक बार इसके पीछे भी देख लेते हैं और इसके पीछे के डोर्स में हमें पैसेंजर डोर साइड हमें क्या क्या प्रोवाइड हो जाता है और इसे देख लेते हैं एक बार। तो अगर इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो पीछे वाला गेट भी बिल्कुल हैवी और काफ़ी बढ़िया बना रखा है उन्होंने, मजबूत। और डोर्स के बारे में बात करें तो पीछे की तरफ हमें लॉक और अनलॉक प्रोवाइड हो जाता है और एक पावर विंडो प्रोवाइड हो जाती है पीछे पैसेंजरों के लिए। यहाँ पर कुछ कॉइन्स वॉइन्स रख सकते हो आप। नीचे की तरफ एक स्पीकर दे रखा है और एक बोतल का स्पेस दे रखा है। और सीटिंग के बारे में बात करें तो सीटिंग काफ़ी बढ़िया लगी मुझे। और एक बार अंदर देख लेते हैं, अंदर बैठ के बताते हैं कि क्या-क्या प्रोवाइड हो जाता है। और री पीछे की तरफ रियर पैसेंजरों के लिए एसी के इवेंट्स भी प्रोवाइड कर रखे हैं Hyundai ने इस मॉडल में, जो कि मतलब काफ़ी बढ़िया लगा। और नीचे की तरफ एक बारह वोल्ट का सॉकेट चार्जर दे रखा है Hyundai ने। और पीछे से कुछ ऐसा व्यू आता है फ्रंट का, जो कि मतलब काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बस थोड़ा बहुत म्यूजिक सिस्टम से हल्की सी लग रही है गाड़ी, वरना वैसे तो नॉर्मल बढ़िया लग रही है गाड़ी। और पीछे की तरफ आपको और दिखा देता हूँ, रियर पैसेंजरों के लिए उस तरफ भी एक power window lock and unlock provide हो जाता है। और बीच में इसमें टू कप होल्डर्स प्रोवाइड है या नहीं है देख लेते हैं। तो पीछे की तरफ इसमें कुछ भी प्रोवाइड नहीं है कप होल्डर। अगर वीडियो पसंद आए लाइक एंड शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।